हेलो दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि इस तरीके का कोई भी प्रश्न हो, ठीक है, तो इसका हम Parimeykaran kaise karen, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर ये हमारा कोई एक क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन ये है और थर्ड नंबर क्वेश्चन ये है, ठीक है। तो ये तो मान लीजिए थोड़ा सा आसान आसान है, ठीक है। अब जो इसके बाद वाला जो मैं आपको क्वेश्चन बताने वाला हूँ वो क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़रूरी क्वेश्चन है, ठीक है। तो उस चीज़ को ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले ये वाला चीज़ भी आप समझ लीजिए, ठीक है, क्योंकि ये अगर आप समझ गए तो फिर जो आगे आने वाला प्रश्न है वो भी आप इजीली समझ जाएंगे, ठीक है। तो चलिए, जैसे कि यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन नंबर एक है, एक बटे में रूट में सात माइनस में रूट में छः है। तो इसको हम क्या करेंगे, देखिए सिंपल आपको पहला काम कि इसको हमें नोट करना है कि रूट में सात और माइनस में रूट में छः, ठीक है। अब गुणे लगा करके इसका जो चिन्ह यहाँ पर जो भी चिन्ह रहेगा इसका सेम अपोजिट चिन्ह से, अगर प्लस रहेगा तो माइनस है, माइनस रहेगा तो प्लस है। क्या करेंगे, ऊपर नीचे हम गुणा कर देंगे, रूट में सात इस तरीके से रूट में सात प्लस में रूट में छः, फिर रूट में सात प्लस में रूट में छः, इस तरीके से कर लेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, सिंपल इसका गुणा कर देंगे, ठीक, इसका इसमें और इसका इसमें करेंगे, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, तो जब इसका इसमें करेंगे तो आपका ऊपर वाला तो इतना ही रह जाएगा, रूट में सात प्लस में रूट में छः, और नीचे क्या हो जाएगा, तो देखिए नीचे आपका एक फॉर्मूला बन जाएगा। क्या फॉर्मूला बन जाएगा कि हमारा एक फॉर्मूला होता है कि ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर बराबर होता है ए प्लस बी और ए माइनस का बी। ये हमारा एक फॉर्मूला होता है जो कि आपने पढ़ा भी होगा, ठीक है। तो देखिए हमारे पास क्या है, ए प्लस बी मतलब ए प्लस बी है, A minus B, A minus B है, तो हम क्या कर सकते हैं, इन सभी को समेट करके A square minus B square के रूप में लिख सकते हैं। तो वही यहाँ पे लिख देंगे, तो यहाँ पे लिख देंगे रूट में सात का स्क्वायर माइनस में रूट में छः का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, ऊपर तो आपका रूट में सात प्लस में रूट में छः रहेगा, नीचे आपका इसके वजह से ये आपका रूट खत्म हो जाएगा, ठीक है, घात की वजह से, इसकी वजह से ये रूट खत्म हो जाएगा, तो क्या बचेगा, सात माइनस का छः बचेगा, ठीक। तो यहाँ पर आप इसको क्या लिख देंगे, ऊपर वाला तो आपका रूट में सात प्लस में रूट में छः यही रहेगा, नीचे आपका क्या बचेगा, एक बचेगा। अब नीचे जब एक आ जाता है तो इसका कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है। आप इसी चीज़ को ऐसे ही छोड़ सकते हैं, ठीक है, या फिर आप एक काम और कर सकते हैं कि इसको आप रूट में सात प्लस में रूट में छः इस तरीके से भी लिख देंगे, तो ये आपका एकदम से राइट हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गया। अब आइए अगर समझते हैं कि अगर ऊपर में इस तरीके का कुछ अगर अंक रहता है तब क्या करेंगे। तो देखिए दूसरा नंबर में सबसे पहले पाँच नोट करिए, फिर रूट में तीन माइनस में रूट में पाँच, ठीक है। सेम वही काम इसमें भी करेंगे, गुणा लगाएंगे और रूट में तीन प्लस में रूट में पाँच करेंगे, ठीक है। और उसके बाद से फिर यही काम नीचे भी रूट में तीन प्लस में रूट में पाँच कर दिए, ठीक है। अब इसका गुणा इसमें कर देंगे तो ये कुछ इस तरीके का हो जाएगा। पाँच से गुणा इसमें करेंगे तो पाँच रूट में तीन हो जाएगा, ठीक है। यही पाँच से गुणा इसमें करेंगे तो अब कितना हो जाएगा, प्लस में पाँच और रूट में हो जाएगा पाँच, ठीक है। अब नीचे क्या हो जाएगा, नीचे वही वाला फॉर्मूला लग जाएगा, तो क्या हो जाएगा, रूट में तीन का स्क्वायर माइनस में रूट में पाँच का स्क्वायर, ठीक। तो ये आपका कितना हो जाएगा, तो ये सबसे पहले देखिए इसमें आप पाँच को जरूरी नहीं है कि गुणे करिए, ठीक है। आप पाँच को इस तरीके से कॉमन में भी रख सकते हैं, जैसे यहाँ भी पाँच है, यहाँ भी पाँच है, बीच में प्लस है, तो पाँच को आप कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ पर कॉमन हमने ले रखा है, ठीक है, गुणा करने की जरूरत नहीं है। अभी इसी तरीके से रखे रहिए, तीन प्लस में रूट में पाँच, ज़रूरत पड़ेगा तो आगे हम कर लेंगे, ठीक है। अब ये इसकी वजह से ये ख़त्म हो जाएगा, इसकी वजह से ये ख़त्म हो जाएगा, बचेगा तीन माइनस का आपका पाँच, ठीक है। अब इसको हम घटा करके यहाँ लिख देंगे तो पाँच और उसके बाद से रूट में तीन प्लस का रूट में पाँच बटे में आपका माइनस का दो, ठीक। अब इसी चीज़ को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, इसी चीज़ को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, जैसे ये दो क्या है बटे में है ना, तो ऊपर हम पाँच नीचे हम दो लिख सकते हैं। ये जो माइनस है इसको आप यहाँ लगा दीजिए, ठीक है। अब इसको आप ऐसे लिख दीजिए कि रूट में तीन प्लस में रूट में पाँच, सिंपल आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये तरीका होता है इसको हल करने का। अब देखिए कुछ लोग क्या कहेंगे, ये भी सोच रहे होंगे क्या रूट पाँच और रूट तीन इसको हम आठ नहीं कर सकते, नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये तभी जुड़ेगा जब ये रूट के अंदर जो सेम हो। जैसे यहाँ भी पाँच होता, यहाँ भी पाँच है, तो ये आपका जुड़ सकता था, ठीक है। और यहाँ तीन है, यहाँ भी तीन होता तो भी जुड़ जाता, लेकिन अलग अलग है तो नहीं जुड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पर आप कुछ लोग कहेंगे कि यहाँ पर ये गुणा क्यों नहीं किए, ठीक है। तो देखिए गुणा अगर ये भी रूट में होता है और ये आपका रूट में होता तब ये गुणा हो सकता था, ठीक है, तब हम रूट में पंद्रह लिख सकते थे, लेकिन ये रूट से बाहर है, ये रूट में, इसलिए इसका गुणा नहीं हो सकता है। क्लियर हो गया। थर्ड नंबर, तो इसका जो थर्ड नंबर है वो ये वाला है, ठीक है। तो इसमें एक बटे में सात प्लस तीन रूट दो, अब इसमें क्या किया है, एक में रूटे नहीं है, तब कैसे होगा, तो देखिए सेम वही वाला काम इसको करेंगे, सात प्लस में तीन रूट दो और गुणे लगाएंगे, प्लस है इस बार माइनस कर देंगे, तो सात माइनस में तीन रूट दो करेंगे, बटे लगा करके सात माइनस में तीन रूट दो कर देंगे।
ठीक है, ये हो गया। अब इसमें क्या करेंगे, एक से गुणा करेंगे तो आपका कितना रह जाएगा, एक से जब इसमें गुणा करेंगे तो ये आपको उतना ही रह जाएगा, सात माइनस में तीन रूट में दो बटे में, अब यहाँ पर क्या है प्लस माइनस, तो इसमें भी हम यही वाला फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं, तो कर देंगे सात का स्क्वायर माइनस में तीन रूट दो का स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। तो अब ये आपका कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सात माइनस में तीन रूट दो बटे में सात सत्ते उनचास माइनस में तीन त्रिका नौ और गुणे में इसके वजह से ये तो नौ हो जाएगा और ये ख़त्म हो जाएगा, केवल बचेगा दो, ठीक है। यहाँ पर केवल आपका दो बचेगा। अब इसी को हल कर देंगे तो ये सात माइनस में तीन रूट दो बटे में आपका उनचास माइनस का अट्ठारह, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा सात माइनस में तीन रूट दो और बटे में इसको हम घटा देंगे तो एक हो जाएगा और ये आपका इसमें से घटेगा तो तीन हो जाएगा। सिंपल आपका आंसर हो गया, ठीक है। तो ये तरीका होता है इसको हल करने का। अब आते हैं कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब दोस्तों यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर दूसरा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में देखिए हमने जो लिया है, कह रहा है कि निम्न सर्वसमिका को सिद्ध कीजिए। ये एक सर्वसमिका है, ठीक है, त्रिकोणमिति का एक क्वेश्चन है। कह रहा है कि इसको आपको सिद्ध करना है, ठीक है। आप इसे हल करके ये इतना लाइए या फिर इसे हल करके ये इतना लाइए, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हमें आपको बताना है क्या परिमेयकरण करके कैसे हल करना है, ठीक है। तो इसी चीज़ को हम हल करेंगे और ये वाला लाएंगे, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, राइट की तरफ है, ये हमारा लेफ्ट की तरफ है, तो इसको हम कहेंगे एल आर एच एस, ये हमारा एल एच एस है, ठीक है। तो आर एच एस को हल करते हैं, आर एच एस बराबर में क्या है, तो आर एच एस बराबर में आपका है ये वाला है कि एक माइनस में कॉस थीटा बटे में आपका है एक प्लस में कॉस थीटा, ठीक है। तो Parimeykaran हमने आपको बता ही रखा है, तो यहाँ पर प्लस है तो हम क्या कर देंगे, माइनस है, वन माइनस में कॉस थीटा और वन माइनस में कॉस थीटा, ठीक है। तो अब क्या करेंगे कि इसका सिंपल दोनों को आपस में गुणा कर देंगे, ठीक है। तो इसका गुणा इसके साथ, इसका गुणा इसके साथ, तो इसका तो नियम हमने आपको बता दिया है कि इसका हमने नियम क्या बताया था कि ये आपका a plus b a minus b, तो फॉर्मूला पे अप्लाई कर देंगे। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ए माइनस का बी, ए माइनस का बी, इस कंडीशन में क्या होगा, तो देखिए इन दोनों को हम क्या लिख सकते हैं, ए माइनस बी का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है। अब कुछ लोग कहेंगे कैसे लिख सकते हैं, तो मैं आपको बता देता हूँ कैसे लिख सकते हैं। एक का गुणा एक के साथ करेंगे, सिंपल गुणा करके बता दे रहे हैं, एक का गुणा एक के साथ करेंगे एक हो जाएगा, फिर एक का गुणा इसके साथ करेंगे तो माइनस का कॉस थीटा ही रह जाएगा, ठीक है। अब इसका गुणा फिर इसके साथ करेंगे तो माइनस का कॉस थीटा हो जाएगा, फिर इसका गुणा इसके साथ करेंगे तो कितना हो जाएगा, प्लस का ये कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ठीक है। और फिर नीचे आपका कितना हो जाएगा, अब नीचे वाला तो हमने आपको बता ही दिया है A minus B A plus B वाला फॉर्मूला, एक का स्क्वायर फिर माइनस में कॉस स्क्वायर थीटा कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे, देखिए एक का एक का गुणा एक के साथ करेंगे मतलब कि इस पर भी हम चाहें तो दो लगा सकते हैं, ठीक है, लेकिन इस दो का कोई मतलब नहीं, इसलिए नहीं लगाया जाता है। तो यहाँ पर अगर देखेंगे इन दोनों को सबसे पहले जोड़ देते हैं, ठीक है, उसके बाद से देखते हैं। तो यहाँ पर एक का स्क्वायर और ये वाला स्क्वायर भी यहीं ले लेते हैं, ठीक है, फिर कॉस स्क्वायर थीटा, फिर एक कॉस थीटा और एक कॉस थीटा आपका हो जाएगा माइनस का दो कॉस थीटा, और नीचे वाला आपका कितना हो जाएगा वन माइनस में कॉस स्क्वायर थीटा। ये चीज़ क्लियर हो रहा है। अब इसके बाद से देखिए आपका एक फॉर्मूला होता है ए माइनस का बी का होल स्क्वायर बराबर में ए का स्क्वायर माइन प्लस का बी स्क्वायर माइनस का टू ए बी, ये होता है ना। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमें क्या मिल रहा है ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर माइनस का टू ए बी। अच्छा ए इसमें गायब है, ठीक है, ए के स्थान पर एक है तो क्या करना है, यहाँ पर एक लगा दीजिए, एक से इसमें गुणा करें कोई अंतर पड़ेगा, कोई अंतर नहीं पड़ेगा, तो टू ए बी, ठीक है। तो अगर इतना चीज़ दिया हुआ हो तो इसको हम समेट करके इस तरीके के लिख सकते हैं। तो वही वाला हम शुरू में कह रहे थे कि इसको हम ए माइनस बी का होल स्क्वायर के रूप में लिख सकते हैं। तो इसको हम लिख देंगे क्या, वन माइनस में कॉस थीटा का होल स्क्वायर बटे में, अब देखिए वन माइनस में कॉस स्क्वायर थीटा बराबर एक फॉर्मूला होता है, ये फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा कि साइन स्क्वायर थीटा प्लस में कॉस स्क्वायर थीटा बराबर में एक, ठीक है। तो हम इसमें क्या कर देंगे कि इस साइन को या फिर इस कॉस को हम इधर भेज देते हैं, ठीक है। तो साइन स्क्वायर थीटा बराबर में क्या हो जाएगा वन, ये वन है, इसको जब इधर भेजेंगे तो माइनस में चला जाएगा, प्लस में है तो, तो ये आपका कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ठीक। तो वन माइनस में कॉस स्क्वायर थीटा बराबर क्या होता है, one minus cos square theta बराबर में साइन स्क्वायर थीटा। तो ये इतना अगर दिया है तो उसके स्थान पर ये चीज़ हम पुट कर सकते हैं। तो इसके स्थान पर हम लिख देंगे साइन स्क्वायर थीटा, सिंपल, समझ में आ गया। अब क्या करेंगे, जब ये भी स्क्वायर में हो और ये भी स्क्वायर में हो तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, गणित का नियम होता है, इसको हम लिख सकते हैं वन माइनस में कॉस थीटा और बटे में, अच्छा ये वाला इस चीज़ को हम तोड़ करके इस तरीके से लिख सकते हैं। चलिए पहले एक स्टेप और कर दें, साइन थीटा और सबका हम होल स्क्वायर इस तरीके से हम लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ भी स्क्वायर है, यहाँ भी स्क्वायर है, इसलिए, ठीक है। अब इसको हम क्या कर सकते हैं कि इसको हम अलग-अलग तोड़ सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर आप समझिए कि दिया है तीन बटे में दो प्लस का पाँच बटे में दो, तो हर दोनों का तो बराबर ही है, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं ना कि आठ बटे में दो, ठीक है। अब फिर से हमें इस स्थिति में लाना होगा तो हम क्या करेंगे, तो हम इसको इस तरीके से फिर से तोड़ देंगे। इसमें से क्या करेंगे, पाँच बटे में दो कर देंगे प्लस में तीन बटे में दो कर देंगे, ठीक है। फिर इसी चीज़ को अलग अलग कर देंगे। तो वही चीज़ यहाँ पर है, यहाँ पर जो हर है इसका क्या है, साइन थीटा। अब इसको अलग अलग करना होगा तो इसके नीचे हम लिख देंगे एक बटे में साइन थीटा, ठीक है, माइनस में कॉस थीटा बटे में साइन थीटा, ठीक है, और इस पर हम होल स्क्वायर लगा देंगे, ठीक है। अब इसके बाद से आपने एक चीज़ पढ़ा होगा त्रिकोणमिति में कि कॉसेक कॉसेक थीटा बराबर होता है वन अपान में साइन थीटा, ठीक है। अगर नहीं पढ़ा है तो फिर आप पढ़ लीजिएगा, ये वाला चीज़ आपको आगे काम आएगा, ठीक है। पढ़ लिया है तो अच्छी बात है। तो एक बटा साइन थीटा बराबर क्या होता है, कॉसेक थीटा। तो ये चीज़ हमारे पास है तो इसको हम कॉसेक थीटा के रूप में लिख सकते हैं। तो इसको हम लिख देंगे कॉसेक थीटा माइनस में cos theta upon sine theta होता है कॉट थीटा, ठीक है, कॉट थीटा, और होल स्क्वायर लगा हुआ है तो होल स्क्वायर हम लगा देंगे, ठीक है। सिंपल आपका आंसर आ गया। यही चीज़ हमें सिद्ध करना था, ये वाला हमने सिद्ध कर दिया, ठीक है। उम्मीद है दोस्तों कि ये वाला चीज़ भी आपको ईजिली समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आपको ये चीज़ भी समझ में आ गया होगा कि Parimeykaran का कितना बड़ा रोल है, ठीक है, अगर किसी भी मैथ के क्वेश्चन को हल करना है तो, ठीक है। तो Parimeykaran आपको ईजिली समझ में आ गया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।